गुड मॉने स्टूरी में यह क्लास 11 थे आपका सब जब जो है फ्रेजिक्स ठेग तो इससे पहले हमने डिस्केश किया था वोग एनर्जी ठीरम और काइनेटिक एनर्जी उससे पहले हमने डिस्केश किया था तो हम देखते हैं आज पोटेंशियल एनर्जी ठेगा न चैप् आप आप लोगों का वाग पावर एन एनर्ज एज तो अब लोगों का जुँए अब लोगों का किसी पॉजिशियन या किसी था resistor की में अब्लोग के सिजिए श्यूप की वजह से जो घ्री एनेर्जी कौन आप लोग क्या कहां कि अधिया था जो आप लोगों का जो है एमोशन की वजह से होता है तो अब लोगों के इस तरह से लिख सकता है ना इनर्जी पॉससेट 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 बाइए बोडी दा इनर्जी पॉससेट बाइए बोडी बाइवर्च्यू ओफ इस बाइवर्च्यू ओफ इस पॉसिशन बाइवर्च्यू ओफ इस पॉसिशन या कन्फिग्रेशन कन्फिग्रेशन या आप लोग किया सकता ना या शीप शीप चेंज की वज़े से भी हो सकता है ठीक है इसकाल्ट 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 पॉटेंशियल एनर्जी पॉसिशन की वज़ेशन या किस जोई शीफ चेंज ही वज़े ब्लस चेंज की वज़े से थिग ना तो कन्फिगेशन की मदलब जोवेफ शेप जोही चेंज फिग न इसके वज यहाँ पर देखो, आप लोगं का इक ब्रांच है. तो ब्रांच पे आपल है। ग्रांड पर हायड पहेंना. है जब ग्रांड पर मोट मुझागा, पुटेंचिल और जो एक जो एक जो सी पोजिशन की वज़ज़ से आप जो एनर्जी ऊगए आप डोंका श भी चैपinkंपोड़ के वज़ए से से करदा इस गये को पोटेंचियल एनर्जी कि ठीक तो इसकी बाद हम डिसके संफे आगे पोटेंचियल एनर्णी स्य unto आ गे खेंख है trade आपका ग्रेविटेशनईल पोटेंशाल एणर्जी लोग करेंगा पोटेंशाल एनर्जी का डिर Infinition ठेजन फोटेंशन आप फीर 156 एधिर करेंगेuju सिख सथ करेंगे ठीक है न यह लोग कहेंगे block of mass M चेके which is raised to a height H जेके न, ground से किसी H पर आप लोग क्या कर रहे हैं इसको raise कर रहे हैं जैसे कि आप लोग का यह है यहां पर एक बुलाग आप लोग ने raise किया यह आप लोग का mass M तो यहां से यह ground है तो ground से कितना height पर है height जो है ash पर है तो अब इस block के हम क्या देखते है potential energy देखते है अब मुझे चाहिए the force are required to lift the block अब मुझे block को तो lift करना है तो मुझे क्या चाहिए force है किसके लिए force है यह तो यह ब्लॉक को lift करने चाहिए जो मुझे force चाहिए force block must be must be equal to gravitational force gravitational force की तो equal होना चाहिए क्योंकि gravitational force कुछ है तो इसका direction opposite है इसके अगेनस में क्या करूँगा इसको आप लोगा किसी जो है position भी lift करूँगा तो वहां पर मुझे क्या चाहिए force होगा वो आप लोगा किसके बराबर होगा gravitational force के बराबर होगा तो means F light is called to आप लोगा क्या होगा F G gravitational force तो gravitational force किसके बराबर होगा M G weight के बराबर होगा तो मुझे walk down की जरुवत पड़ेगा therefore तो मुझे जो walk down की जरुवत पड़ेगा lift करने के लिए वो walk down किसके बराबर होगा F into S force और क्या होगा आप लोगा distance ठीक है तो आप लोगा क्या होगा F S F का वहले क्या है M G S means height height कितना है आपका H W is equal to क्या होगा M G H तो यह walk down जो होगा किसकी form में होगा gravitational potential energy के form में होगा ठीक है तो यह आप लोगा U is equal to M G H लिख सकते है यहां पर आप लोग माइनज भी लिख सकते है क्योंकि आप लोगा क्या है direction जो है opposite ठीक है gravitational force का आप लोगा क्या है direction downward में लेकिन आप लोग लिफ्ट कर रहा है उपर में तो आप लोगा माइनज भी असकते है आप लोग के लिख सकते है U is equal to M G H यह walk down जो इस storm होगा बोडी में किसके form में उस height प लोगा potential energy के form में यह यह walk down ठीक है ठीक है जब आप लोग इसको खेंज जाएंगे दोनों side से force ला जाएंगे तो में spring का क्या हो जाएगा shape जो ही change हो जाएगा तो इसके वज़े से इसमें भी potential energy होगा तो इसको आप लोग क्या कहेंगे potential energy of spring ठीक है ठीक है तो इस तरह से लिख सकते है when spring isplants स्ट्रेच यह अभलों को इस स्ट्रेच कर देंगे यह अवस्ट्रेच कर देंगे जासे कि आख लोग कर स्ट्रेच है यह उस्ट्रेच है यह RAE को वे स्ट्रेच उप्रेच यह तो पॉस्ट्रेश ही है नॉर्मल पोजिशन आप लोग लिखेंगे एक रिखोल देरो डिस्पलेस नहीं आप लोग को जो थेकिन आम मेन पोजिशन पर एक तो आप लोग का बाए इसमोल डिस्पलेसमेंट let's place my next okay then the restoring force then restoring force is produce it in the spring in the spring okay to bring it to the normal position to bring it to normal position है normal position कोई आप लोगा displacement ने displacement means x equal to zero ठेक है न तो आप लोगा कई डिस्पलेशमें एकस एकौल टो जडियरो यहां पर मास है उस लोग कर द है एकस पल टो कि इसके बाद आप लोग क्या करते हैं इसी प्रेंग को कम प्रेस करते हैं इतना है तो यहां पर यहां पर आप लोग का एक्स लेकिन आप लोग लेसकता है माइनस X, ठीक है तो अब लोगों का यह इस तरह से अब लोगों का डाइगा ठीक तो इसमें फोर्ज्य रिस्टोर होगा, वो फोर्ज्य जो है अब लोगों का क्या होजाएगा, बिंग तू दर नॉर्मल पोजिशन, तो अब की सिप्रेंग को किसमें हो जाएगा यह आप लोग के जो इसमें एक फोर्स टोर हो गए इसके विज़े से वह अपनी नेचरल पोजिशन पर आ जाएगा तो आप लोग का इसलिए डारेक्शन में उपोजिट आ जाएगा इसके को आप लोग कहेंगे वेर की इस सिप्रिंग को अनस्ट तो हम जो है इसके बाद इसका पोटेंचल इनर्जी जो है अगले वीडियो में इसमें डिसकस कर देंगे ठीक है